आज के इस वीडियो में क्लास 12 के गणित प्रश्नावली पाँच दशमलव चार के बारे में अध्ययन करेंगे। पिछले भाग के वीडियो में प्रश्न नंबर एक से लेकर के प्रश्न नंबर छः तक के सभी प्रश्नों को हल करके वीडियो अपलोड कर दिया गया है। यदि उस भाग का वीडियो आप सभी विद्यार्थी नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, वहाँ से जाकर के वीडियो को देख सकते हैं। इस भाग में प्रश्न नंबर सात से लेकर के आगे के सभी प्रश्नों को हल करके बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी से अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो प्रश्न नंबर सात है, y बराबर दिया गया है अंडर रूट में e to पावर करनी में x दिया गया है। तो यहाँ पर देखेंगे कितना फलन है, तो पहले तो एक अंडर रूट है और अंडर रूट में जो है e to पावर करनी में x दिया गया है। तो यहाँ पे लिखेंगे x के सापेक्ष, क्या करेंगे यहाँ पर x के सापेक्ष क्या किया जाएगा, अवकलन किया जाएगा। X के सापेक्ष अवकलन करने पर, अब यहाँ पर अवकलन कैसे किया जाएगा, तो यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे y जो है, तो y के लिए क्या बनेगा, dy बटा क्या हो जाएगा, dx हो जाएगा, बराबर हो जाएगा और d अपान डी एक्स हो जाएगा। और करनी में क्या है, करनी में जो है e to पावर करनी में ई एक्स है। अब ये जितना बार जितना फलन है उतना बार जो है अवकलन होगा। तो सबसे पहले यहाँ करनी का नियम लागू करेंगे, यहाँ लिखेंगे d अपान डी एक्स, अगर करनी में यक्स है तो इसका अवकलन क्या होता है, तो इसका अवकलन होता है एक बटा दो करनी में यक्स होता है। यह किसका सूत्र है, तो करनी में यक्स का जो है अवकलन का यह सूत्र है। तो आप सभी विद्यार्थी इसके बगल में भी सूत्र को नोट कर लीजिए, मत कौन सा सूत्र यहाँ पे लागू किया जा रहा है यहाँ बगल में लिखा जाएगा और इसे सूत्र को जो है अपने कॉपी में नोट भी करते चलिएगा। अब यहाँ पे देखेंगे d अपान डी एक्स करनी, इसको करनी मान लेंगे और इसको यक्स मान लेंगे। मन में क्या मानेंगे, यह यक्स है। तो करनी यक्स का सूत्र क्या होता है, एक बटा दो करनी में यक्स होता है। तो इसी प्रकार यहाँ पे क्या बनेगा, एक बनेगा, बटा बनेगा, दो हो गया, करनी हो गया और यक्स। अब यहाँ यक्स के स्थान पे क्या दिया गया है, तो यक्स के स्थान पर e to पावर करनी में यक्स दिया गया है। ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या है, एक बटा दो, तो एक बटा दो करनी करनी हो गया, यहाँ यक्स, अब यहाँ यक्स है तो यक्स रखेंगे और यहाँ पे क्या है, ई टू पावर करनी में यक्स है तो ई टू पावर करनी में यक्स रखेंगे।
और यहाँ लिखेंगे डी अपान डी एक्स। अब ये करनी के अंदर जो है, अब इसका अवकलन करेंगे तो ई टू पावर करनी में यक्स का अवकलन होगा और पुनः लिखेंगे डी अपान डी एक्स। अब ये इसका जो पावर दिया गया है, अब इस पावर का भी अवकलन करेंगे करनी यक्स। ध्यान देंगे यहाँ पर तीन फलन था, एक करनी अंडर रूट वाला था, ई टू पावर था और इसके ई टू पावर करनी यक्स दिया गया था, तो यहाँ तीन अवकलन हुआ है। और यहाँ पर जो है ध्यान देने वाली यह बात है कि सबसे पहले यह पता करेंगे कि इसमें कितने फलन दिए हैं, तो इसमें तीन फलन थे तो तीन बार यह अवकलन हो चुका। अब अगला लाइन बनेगा यहाँ पर एक बटा दो करनी में ई टू पावर करनी में क्या हो जाएगा, यक्स हो गया। अब इसको अंत तक उतारते रहेंगे। और ई टू पावर यक्स का सूत्र क्या होता है, तो ई टू पावर यक्स का अवकलन क्या होता है, ई टू पावर करनी में यक्स ही रहेगा। ई टू पावर करनी यक्स का अवकलन क्या होता है, ई टू पावर करनी में यक्स होगा। और ये करनी यक्स का अवकलन यहाँ पे किया है तो करनी यक्स का अवकलन जो है सूत्र देख लीजिए क्या है, एक बटा दो करनी में क्या होगा, यक्स होगा, क्योंकि जितना ये पावर रहता है इस पावर का भी अवकलन यहाँ पर किया जाता है। तो यहाँ पर करनी यक्स का अवकलन हो गया, बराबर हो गया। अब इसका गुणा एक में करेंगे तो क्या बनेगा, ऊपर हो जाएगा ई टू पावर करनी में यक्स हो जाएगा, ऊपर हो गया बटा हो जाएगा, और नीचे गुणा होगा तो दो दूना क्या हो जाएगा, दो दूना चार हो गया। अब ये चार हो गया, करनी में क्या बनेगा, करनी में यक्स है और यह ई टू पावर करनी में यक्स है, तो ये क्या बन जाएगा यक्स, और ई टू पावर क्या हो जाएगा, करनी में यक्स हो जाएगा। दोनों करनी में था इसलिए एक करनी के अंदर आ जाएगा, यक्स उतर गया, और ई टू पावर करनी में यक्स है तो ई टू पावर करनी में यक्स को यहाँ पर नोट कर लेंगे। मतलब इसका गुणा इसमें हुआ है और दो दूना चार हुआ है, यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, पहले फार्मूला को ध्यान देना पड़ेगा कि कैसे इसको तोड़ा जा रहा है। तोड़ना सबसे पहले जो है सीख लीजिए। अब हम सीखेंगे प्रश्न नंबर जो है आठ। प्रश्न नंबर आठ क्या दिया गया है, तो प्रश्न नंबर आठ में दिया गया y बराबर है और यहाँ पे दिया गया लाग है और कोष्टक में लाग यक्स है। अब यहाँ पर यक्स के सापेक्ष क्या करना है, अवकलन करना है। अब कैसे अवकलन करेंगे, तो यहाँ लिखेंगे यक्स के सापेक्ष, यक्स के सापेक्ष क्या किया जाएगा, यक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर अवकलन जो है किया जाएगा। अवकलन करेंगे किसके सापेक्ष, यक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर। तो y का अवकलन क्या होता है, तो y का अवकलन होगा dy बटा डी एक्स हो जाएगा, बराबर होगा d अपान डी एक्स हो गया, लाग हो गया, कोष्टक में क्या है, लाग यक्स है। अब लाग का अवकलन, अब लाग का अवकलन बताया जा चुका है, तो यहाँ पे लाग का अवकलन लिखेंगे d upon d x log x है, तो लाग यक्स का अवकलन होता है एक बटा यक्स होता है।
यह सूत्र जो है आप सभी विद्यार्थी जानते भी होंगे, नहीं जानते हैं तो बगल में सूत्र को नोट कर लीजिए कि लाग का अवकलन क्या होता है, एक बटा यक्स होता है। अब इसको कैसे पढ़ेंगे, लाग, और इसको मन में पढ़ेंगे यक्स, तो लाग यक्स का सूत्र क्या है, एक बटा यक्स। तो यहाँ लिखेंगे बराबर करके एक बटा यक्स के जब क्या है, लाग यक्स हो जाएगा। कितना आसान है, कैसे पढ़ेंगे, लाग यक्स है तो इसको कैसे पढ़ेंगे, एक बटा यक्स तो एक बटा लाग यक्स हो जाएगा, क्योंकि यक्स के स्थान पे क्या दिया गया है, लाग यक्स दिया गया है, तो एक बटा लाग हो जाएगा। और डी अपान डी यक्स, अब ये कोष्टक में जो दिया गया अब इसका भी अवकलन यहाँ पे किया जाता है तो लाग यक्स हो जाएगा। अब अगला लाइन क्या बनेगा, बराबर कर लेंगे, एक बटा हो जाएगा, लाग यक्स हो जाएगा, और लाग यक्स का अवकलन अगर पूछा जाए तो लाग यक्स का अवकलन क्या होता है, एक बटा यक्स होता है। तो इसके कोष्टक के अंदर जो दिया गया है इसका भी अवकलन किया जाता है, तो लाग का एक बटा यक्स हो गया। अब इसका गुणा कर लेंगे, तो एक का गुणा जब एक में करेंगे तो एक का नाम क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, यह एक हो गया, बटा हो गया, और यक्स का गुणा करेंगे तो क्या बनेगा, यक्स लाग यक्स हो गया, यक्स लाग यक्स हो गया, यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो प्रश्न नंबर जो है आठ आप सभी विद्यार्थियों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। बहुत सरल भाषा में बताया जा रहा है, इसे अपने कॉपी में नोट भी करते चलिए। अब हम लोग सीखेंगे प्रश्न नंबर नौ। तो प्रश्न नंबर नौ है y बराबर कास यक्स बटा लाग यक्स है। अब यहाँ पर देखेंगे तो भाग का नियम यहाँ लागू होगा, और भाग का नियम जो है क्या होता है, तो यहाँ सबसे पहले यहाँ सूत्र लिख देंगे डी अपान डी एक्स अंश बटा क्या होता है, अंश बटा हर का यहाँ नियम लागू करेंगे, मतलब भाग का नियम लागू होगा। और भाग क्या बना है, पहले हर उतरता है, डी अपान डी एक्स होगा, अंश का अवकलन होगा, अंश माइनस होगा, अंश उतर जाएगा, डी अपान डी एक्स हर का अवकलन होगा, बटा हो जाएगा, और क्या लिखेंगे यहाँ पर, हर का स्क्वायर हो जाएगा। कितना आसान नियम है, पहले हर को उतारेंगे, अंश का अवकलन करेंगे, माइनस अंश हर का अवकलन बटा हर का स्क्वायर। इसी सूत्र पर इस मान को क्या करेंगे, भरेंगे। यह लाग है तो लाग कहाँ पे है, हर है, और कास यक्स क्या है, अंश है, तो पहले हर, हर में है तो क्या उतरेगा, लाग यक्स हो जाएगा, हर हो गया, डी अपान डी एक्स, अंश, अंश में क्या है, कास यक्स है, माइनस अंश, अंश मतलब कास यक्स हो जाएगा, डी अपान डी एक्स, हर, हर क्या है, तो लाग यक्स है, पूरे का बटा हो जाएगा, और यहाँ क्या लिखेंगे, लाग यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पे हर का स्क्वायर मतलब लाख का स्क्वायर हो गया। तो ये किसके स्थान पर रखे हैं, पहले हर अंश का अवकलन माइनस अंश हर का अवकलन बटा हर का स्क्वायर। यहाँ पे क्या लिखेंगे, डी वाई बटा डी एक्स हो गया। अब इसका अगला लाइन जो बनेगा, अब यहाँ लाग है तो लाग यक्स को उतार देंगे, लाग यक्स उतर गया। कास का क्या होता है, माइनस साइन यक्स होता है। लाग का अवकलन क्या होता है, माइनस साइन यक्स होता है, माइनस हो जाएगा और ये कास यक्स को यहाँ नोट कर लेंगे। और लाग यक्स का अवकलन क्या होगा, एक बटा यक्स होता है। लाग का अवकलन क्या है, एक बटा यक्स होगा। नीचे क्या है, लाग लिख लेंगे, यक्स हो जाएगा और यहाँ का बनेगा वर्ग हो जाएगा, लाग यक्स का वर्ग हो गया। बराबर कर लेंगे, यह माइनस आगे आ जाएगा तो माइनस क्या है यहाँ पर, लाग यक्स है इंटू क्या है, साइन यक्स है, और यहाँ पे कास में का गुणा करेंगे तो माइनस कास यक्स बटा में क्या है, यक्स है, और पूरे का बटा हो जाएगा और नीचे क्या हो जाएगा यहाँ पर लाग यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। तो यह लाइन आप लोग को समझ में आ रहा होगा। यहाँ पे दो जगह अवकलन हुआ है, एक कास का अवकलन हुआ है और एक लाग का अवकलन हुआ है। अब यह यक्स का गुणा इसमें कर लेंगे, अब इसमें यक्स में गुणा करके इसको घटा के पूरे का बटा बन जाएगा। तो अगला लाइन जो बनेगा, यक्स में गुणा करेंगे तो माइनस यक्स हो जाएगा, लाग यक्स है, साइन यक्स है और माइनस कास यक्स है, बटा हो जाएगा पूरे का बटा, और बटा में यहाँ क्या उतरेगा, पहले यक्स, कोष्टक में क्या बनेगा, लाग यक्स का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ इस लाइन को ध्यान देंगे, इसका गुणा इसमें करके इसको घटा के पूरे का बटा बन गया। चाहे तो इसमें से जो है कॉमन ले सकते हैं, किसको, माइनस को कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ माइनस को ऊपर कॉमन ले लेंगे, माइनस जब कॉमन हो जाएगा तो क्या बनेगा, यहाँ पर यक्स हो जाएगा, लाग हो गया, लाग, और यहाँ बगल में क्या है, साइन, लाग यक्स साइन यक्स हो जाएगा, साइन यक्स हो जाएगा, और यहाँ माइनस है तो क्या बनेगा, प्लस हो जाएगा, और यह क्या बना, कास यक्स हो गया, पूरे का यह बटा हो गया, और यहाँ नीचे लिखेंगे यक्स लाग यक्स लिख लेंगे, यक्स लाग यक्स का क्या है, स्क्वायर है। तो यह माइनस जब कॉमन लेंगे तो अंदर का चिन्ह क्या होगा, बदल जाता है, यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप सभी विद्यार्थियों को यह प्रश्न अच्छे से क्या हो रहा होगा, समझ में आ रहा होगा। तो इसे अपने कॉपी में जरूर नोट भी करते चलिए। अब सीखेंगे प्रश्न नंबर दस।
तो अब यहाँ प्रश्न नंबर दस लिखेंगे, y बराबर क्या दिया गया है, y बराबर दिया गया कास है, कोष्टक में क्या है, लाग यक्स है plus e to power x है। अब इसका जो है अवकलन करना है किसके सापेक्ष, तो यक्स के सापेक्ष। तो लिखेंगे यहाँ पर यक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, यक्स के सापेक्ष क्या करेंगे, अवकलन करेंगे, अवकलन करने पर। तो अब y है तो y का अवकलन क्या होगा, लिखेंगे यहाँ पर dy बटा डी एक्स हो जाएगा। अब ये कास है, ध्यान दीजिए कास, इसको पूरा को पढ़ेंगे यक्स, मतलब कास यक्स, यक्स के स्थान पे क्या दिया गया है, तो log x plus e to power x दिया गया है। तो यहाँ पे सूत्र लिख लेंगे कि अगर d अपान डी एक्स कास का अवकलन क्या होता है, तो कास का अवकलन जो होता है माइनस साइन यक्स होता है। कास का अवकलन क्या है, माइनस साइन यक्स होता है। यहाँ सूत्र लिख लेंगे, किसका सूत्र है, यह कास का अवकलन है। तो यहाँ पे इसको कैसे पढ़ेंगे, कास और इसको पूरा को यक्स मानेंगे तो क्या बनेगा, माइनस साइन, इस तो यहाँ लिखेंगे माइनस साइन हो गया, और यक्स के स्थान पे क्या है, लाग यक्स हो गया, प्लस हो गया, ई टू पावर एक्स हो गया। कास का अवकलन क्या है, minus sine log x plus e to power x हो गया। और यहाँ लिखेंगे डी अपान डी एक्स। अब ये कोष्टक का अंदर जो मान दिया गया है, अब इस कोष्टक के अंदर वाले मान को भी क्या करेंगे, अवकलन करेंगे, log x plus e to power x हो जाएगा। तो ध्यान देंगे यहाँ पे पहले कास का अवकलन होगा, कास का अवकलन होने के बाद से कोष्टक के अंदर जो मान दिया गया है इसका भी अवकलन किया जाता है। अब अगला लाइन लिखेंगे बराबर माइनस हो गया, साइन हो गया, कोष्टक में क्या है, लाग यक्स है, प्लस हो गया और ई टू पावर यक्स हो गया। लाग का अवकलन क्या होता है, तो लाग का अवकलन एक बटा यक्स होता है, और ई टू पावर एक्स का अवकलन क्या होता है, तो ई टू पावर यक्स होता है। तो उम्मीद करते हैं यह प्रश्न आप लोगों को अच्छे से क्या हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। तो यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यहाँ लिख देंगे आंसर। बहुत आसान है, बस थोड़ा सा ध्यान देना है। इसमें कितने फार्मूले लागू हुए हैं, तो इसमें दो फार्मूले लागू किया गया है। तो यहाँ पे जो सबसे पहले कास का अवकलन किया गया है, और कास का जब अवकलन हो गया है तो यह कोष्टक के अंदर जो मान दिया गया है इसका अवकलन किया गया है। तो इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, आप सभी विद्यार्थी नोट कर लीजिए। तो यह अभ्यास जो है समाप्त हो गया। तो आज का यह वीडियो कैसा लगा आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।